कि अभी तक अभी कर पाऊंगा क्यूंकि हमारे जो घर की जिनने भी खेथ है उसमें अनाज की फसर लगा दिया और कोई भी खेथ बचाने यह फ्लिप रेक्टिस करने के लिए इसलिए मैं यहां पर आया हूं अपनी जो फ्लिप है उसे रिकावर करने क्यूंकि मैं सोच रहा कि अपने इस चैनल को सब्सक्राव साथ कुछ अच्छे कांटेन अपलोड किया यह यहां चाहिए पर आए अगा कवर करनें कि वीडियो ही फ्लिप करें आख़ी हाय कुछ युच आफ्बीस खों का लिए मैं पर कुछ फॉम करके देखते हैं क्यू ë तो के सो यहां पर दोफेर को पारिस आ गई थी इसी वज़े से यह पूरा इलाखा जो भीग चुका है और इसी वज़े से मैं स्लिप हो रहा हूं एकिन फिर भी देखते हम कि कौन-कौन से फिलिप कर पाते हैं ट्राइ करेंगे हम चुका बांटार ब स्काल को कि सो मैंने फ्लिप स्ट्राइब किया लेकिन नहीं हो पा रहे हैं और जो फ्लिप्स हो रहे हैं उनकी हाइट बहुत नीचे आ रही है क्योंकि मेरा जो वेट है वो 74 प्लस है इसलिए मतलब जो हाइट है वो नीचे आ और यह यह पूरा ग्राउंड भी यूज नहीं कर पा रहा हूँ क्योंकि देख सकते हो यहां पर जो गाय है उनका गुबर और छोटे वाले पौध हैं इसलिए मैं इस पूरे ग्राउंड को यूज नहीं कर पा रहा हूँ और इस गी खुदी यहां पर लगाया है एक और आधा घंटा लगा मुझे यह लगाने में क्योंकि मेरे को जो यहां पर बीच में पतली चमड़ी आती है वो मेरे को मिली नहीं रही थी उसके बाद जैसे मुझे मिले मैंने समें छेद किया ओके सो अभी हम ग्राउंड से दूर जा रहे हैं क्योंकि यहां पर लोग आ रहे हैं अपनी गायों को लेने और वो मुझे घुर घुर कर देख रहे हैं तो इसे लगाने के बाद जो यहां पर यह जो बॉल जैसे दीख रहे हैं इसे फिट करने में मुझे आधा घंटा लगा मैंने इसे लगा है और इसे लगाने का रीजन में बता दू कि मेरे को थोड़ा एक अलग लुक चाहिए था और अभी एनिमे कॉस्प्ले रिलेटेट कुछ अच्छे वीडियो बनाने वारा हूं इसलिए यह मैंने किया है और इसके अलाव मेरे लाइफ में बहुत सारा प्र ट्राइपोड है यह देख सकते हो यह एक रिंग लाइट का ट्राइपोड है तो यह ट्राइपोड इतना काम का नहीं क्योंकि हावा आते ही गिल जाता है फिर भी इसे मेरे को मैनेज करना पड़ेगा यही एक अपने पास अभी बहुत सारी प्राब्लम चल रही है मेरी लाइफ में फिर भी मैं हार नहीं मानूंगा ऐसे वीडियो बनाते रहूंगा अभी आगे आने वीडियो में बहुत ही अच्छे मतलब वीडियो लाने वाला हुमें मिलते हैं नेक्स वीडियो या व्लाग में